छिन्वड़ा जिले के परासिया थाना शेत्र के अंतरगर चानदा मेटा रोड पर सौंबार दोफेद दो हमलावा रुप के बीच विवाद हो गया जहां विवाद में एक यूवक ने दूसरे विवक पर चाकू से हमला कर दिया जिसके बाद यूवक की मौके पर ही मौत हो गई आपको बता दे कि चाकू से मानने के बाद आरुपी हत्या लेकर खुद ही थाने पहुंच गया मरने वाले की पहचान गाजन डूह निवासी चेत्राम और फचोटू के रुप में हुई है में तक क्यूवक पुलिस्थाने के सम्मी भी हमाली का आरुप काम करता था यही पर भट्टी मौला निवासी आरुपी बाली नामदेव भी हमाली का काम करता था बाली की मानसर के स्थिति कुछ ठीक नहीं थी जिसकर दोनों की किसी बात को लेकर बहस हो गई जिसके बाद इस घटा को अंजाम दिया गया है बाली ने सिर्फ पारण नाम उसके चेतरा दूबे निकाले उता किया जिससे बाली चेतरा मुच खोटू दूबे को अकड़का थी इसकर लार आरहा है पहले आज के कड़े से सिर में मार्ट पीट किया और आगे जागा अपने पास दिये चाकुष तीन जगे मार्ट पीट किया है इससे खोड़ने करने लगा और तेकराम देमिन पर किर लिया इससे अफ्ताल भी जागया जो जित हो गया था झाल